अयोध्या में राम जन्मभूमि विकसित करने का खाका पूरी तरीके से तैयार कर लिया गया है। पाँच अगस्त को Ram Mandir Nirman का भूमि पूजन किया जाना है। इसी के साथ ही अयोध्या की भूमि के आसपास का सड़सठ एकड़ ज़मीन को विकसित करने का खाका पूरी तरीके से तैयार है। इस पूरे क्षेत्र को High-Tech City के रूप में विकसित किया जाएगा। कड़ी सुरक्षा के बीच ग्रीन बेल्ट में रामलला को विराजित किया जाएगा। बनाए जा रहे इस मंदिर का गर्भगृह और राम दरबार का पूर्व की तरफ मुख होगा और मंदिर के दरबार से हनुमान गढ़ी के दर्शन भी होंगे। इस पूरे क्षेत्र को रामकोट नाम दिया गया है और प्रस्तावित मंदिर की ऊंचाई 145 फीट है। उनसठ एकड़ की इस भूमि में तीन गांव मिले हुए हैं, जिनमें ज्वालापुर, रामकोट और अवध शामिल है। गर्भगृह का हिस्सा रामकोट में है, इसलिए इसे परंपरागत पहचान दी जाएगी। राम मंदिर में ट्रस्ट को हर चीज़ नए सिरे से तैयार करनी है, जबकि बाकी मंदिरों की व्यवस्था ट्रस्ट को सौंपी गई है। मंदिर बन जाने के बाद यहाँ पर पहले की तरह ही वैष्णव रामानंदी पद्धति से पूजा जारी रहेगी। उन्नीस सौ चौरानवे में हाईकोर्ट ने भी इस चीज़ का फैसला सुना दिया था। उत्तर प्रदेश की सरकार में इस विकास कार्य के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं और महायोजना 2031 पर काम किया जा रहा है। राम जन्मभूमि के विकास का खाका पूरी तरीके से तैयार है और इसे हाईटेक बनाने की पूरी योजना चल रही है। मंदिर से जुड़े अन्य छोटे मंदिर और परिक्रमा पथ की बात की जाए तो परिक्रमा पथ और पंचदेव का मंदिर लगभग छः एकड़ क्षेत्र में होगा। पांच शिखर वाले इस मंदिर के निर्माण में लगभग 300 करोड़ रुपए खर्च होंगे। मंदिर का फर्श ग्रेनाइट पत्थर का होगा। इसके अलावा आसपास के विकास का खर्च अलग आएगा। साथ ही मंदिर निर्माण के नक्शे को पास करवाने के लिए दो करोड़ रुपए फीस भी दी जाएगी। आपको बता दें, इस क्षेत्र को बहुत बड़ी एरिया में बनाया जा रहा है और इसे हर तरह से खास बनाने की कोशिश की जा रही है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।